स्वागत है किसान भाइयों आपका आज की इस वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में किसान भाइयों हम आपको बताएंगे एक ऐसे अच्छे Growth promoter के बारे में जिसका उपयोग करके किसान भाइयों आप जो है अपने गन्ने की जो लंबाई है, उसका जो विकास है किसान भाइयों, उसको जो है बहुत ही अच्छे रूप से किसान भाइयों बढ़ा सकेंगे। बहुत ही जल्दी जो है आपके गन्ने की जो ग्रोथ है किसान भाइयों वो आपको बढ़ती हुई किसान भाइयों नजर आएगी। तो किसान भाइयों अभी तक जिन किसान भाइयों ने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जो किसान भाई जो हैं हमारे यूट्यूब चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि किसान भाइयों खेती बाड़ी से संबंधित खासकर गन्ने से संबंधित किसान भाइयों नई नई जानकारियाँ जो है आप तक हम लेके वीडियो के माध्यम से आते रहते हैं। तो किसान भाई अब बात करते हैं कि आज की इस वीडियो के टॉपिक के बारे में, जो कि एक किसान भाइयों की एक अच्छा Growth promoter क्या रहेगा गन्ने के लिए, जिससे कि गन्ने का विकास जो है उसकी जो लंबाई है किसान भाइयों और वो जो है एक सुचारू रूप से किसान भाई हो पाए, जिसके फलस्वरूप हमारे जो किसान भाई हैं वो गन्ने का उत्पादन जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा ले पाएँ और गन्ने के उत्पादन में किसान भाइयों का अच्छा जो है रिजल्ट जो है उनको वो देखने को मिल सके। तो ऐसे ही जानकारी के लिए आज की इस वीडियो में किसान भाइयों हम आपको एक ऐसे ही Growth promoter के बारे में बताएंगे, एक ऐसी संपूर्ण स्प्रे के बारे में बताएंगे। अगर उसका उपयोग जो है आप अपने गन्ने की फसल में किसान भाइयों सही समय पर करते हैं तो आपके गन्ने पर किसान भाइयों इसका बेहतरीन किसान भाइयों रिजल्ट देखने को मिलेगा। गन्ने की जो लंबाई है किसान भाइयों वो लगभग 10 दिन में किसान भाइयों आपकी लगभग 2 से 3 फीट जो है आपको बढ़ती हुई नज़र आएगी। और इसके साथ साथ गन्ने की जो ग्रोथ है संपूर्ण रूप से वो अच्छी होगी। और गन्ने का जो कलर है किसान भाइयों वो जो है उसमें भी किसान भाइयों आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट किसान भाइयों देखने को मिलेगा। गन्ना जो है आपका वो जेड ब्लैक यानी कि गाढ़े हरे कलर का आपको देखने को मिलेगा। तो अब बात करते हैं किसान भाइयों की ये जो स्प्रे है जिसके बारे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, इसका उपयोग जो है आपने वो अपने गन्ने की फसल में कब करना है। तो किसान भाइयों इस, इसका इस स्प्रे का इस्तेमाल जो है आप अपनी गन्ने की फसल में किसान भाइयों तब कर सकते हैं जब आपका गन्ना जो है लगभग किसान भाइयों 90 से 120 दिन का हो जाए। उस समय पर किसान भाइयों आप जो है इस स्प्रे का इस्तेमाल जो है अपनी गन्ने की फसल में किसान भाइयों कर सकते हैं, आपको बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। तो अब बात करते हैं किसान भाइयों कि इस स्प्रे में आपने कौन-कौन से वो Growth promoter हैं जिनका इस्तेमाल करना है, जिसके फलस्वरूप आपके गन्ने की जो ग्रोथ है किसान भाइयों वो बढ़ने लग जाएगी। तो पहली जो स्प्रे में आपने जो टेक्निकल लेना है किसान भाइयों वो है एन पी के जीरो जीरो बावन चौंतीस। किसान भाइयों ये लेना है। इसमें किसान भाइयों क्या होता है, इसमें होता है हमारा फास्फोरस और पोटेशियम। तो ये दोनों ही जो किसान भाइयों चीज़ें हैं फास्फोरस और पोटेशियम, ये हमारे गन्ने में क्या करता है कि गन्ने की जो जड़ प्रणाली का विकास जो है किसान भाइयों उसको तेज़ी से करता है, यानी कि रूट सिस्टम का डेवलपमेंट जो है गन्ने की उसको बहुत ही अच्छे तरीके से सुचारू रूप से करता है। इसके साथ साथ किसान भाइयों गन्ने की जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है उसको बढ़ाता है और पोटेशियम होने की वजह से किसान भाइयों इसमें गन्ने में जो प्रोटीन की मात्रा है उसको भी बढ़ाता है जीरो बावन चौंतीस। और इसके साथ साथ किसान भाइयों गन्ने में जो शर्करा की मात्रा होती है उसको भी बढ़ाने का कार्य जो है वो जीरो बावन चौंतीस करता है। इसके साथ साथ किसान भाइयों गन्ने की गन्ने की जो तना है उसका विकास अच्छे रूप से करता है। गन्ने में क्लोरोफिल की मात्रा को बढ़ाता है क्योंकि फोटोसिंथेसिस अच्छे से हो पाता है, जिसकी वजह से ही गन्ने का जो कलर है किसान भाइयों वो आपको जो है गाढ़े हरे कलर का नज़र आता है। तो ये सब जो सारे कार्य हैं किसान भाइयों वो करता है। इसके साथ साथ जीरो बावन चौंतीस जो है वो गन्ने की उत्पादन जो क्षमता है किसान भाइयों उसमें भी काफ़ी सुधार करता है। गन्ने की उत्पादन क्षमता और गुणवत्ता में भी किसान भाइयों काफ़ी ज़्यादा सुधार जो है आपको वो देखने को मिलेगा। इसके अलावा किसान भाइयों अगर मैं बात करूँ एन पी के जो जीरो बावन चौंतीस का उपयोग कितना करना है, इसका उपयोग किसान भाइयों आप जो है एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे में यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ में किसान भाई जो अगला आपने टेक्निकल लेना है वो लेना है किसान भाइयों जिब्रेलिक एसिड। जी हाँ किसान भाइयों, जिब्रेलिक एसिड किसान भाइयों एक ग्रोथ प्रमोटर है, बहुत ही अच्छा। इसमें किसान भाइयों ये क्या करता है किसान भाइयों कि ये गन्ने की जो हार्मोनल जो एक्टिविटी होती है उसको किसान भाइयों काफ़ी फास्ट तरीके से किसान भाइयों बढ़ाता है, उसको उत्तेजित करता है, जिसके फलस्वरूप किसान भाइयों गन्ने का जो तना है उसके आकार को बढ़ाता है, गन्ने की जो पूरी जो शारीरिक जो दक्षता है उसमें सुधार करता है, गन्ने की जो पूरी जो उसकी जो लंबाई होती है उसको बढ़ाने का कार्य करता है। जिब्रेलिक एसिड का अगर इस्तेमाल करते हैं किसान भाइयों तो लगभग आपको एक हफ्ते से लेके दस दिन के अंदर ही किसान भाइयों आपकी गन्ने की जो हाइट है लगभग वो दो दो से तीन फीट किसान भाइयों बढ़ जाती है। तो गन्ने की जो ग्रोथ है किसान भाई उसको कहीं ना कहीं कह लीजिए कि फास्ट फॉरवर्ड कर देता है, काफ़ी तेज़ी से जो है बढ़ाने का कार्य जो है वो करता है। अगर मैं जिब्रेलिक एसिड की बात करूं तो किसान भाई आपने इसकी जो पाँच ग्राम की मात्रा है किसान भाइयों इसको जो है एक एकड़ में इस्तेमाल करना है, यानी कि एक, एक बीघे में लगभग एक ग्राम मात्रा जो है जिब्रेलिक एसिड की इस्तेमाल करनी है। इसके साथ में किसान भाई आप जो है लगभग ढाई सौ एम एल जो है अल्कोहल का यूज़ भी आप कर सकते हैं। हालांकि हमने कभी भी अल्कोहल का यूज़ नहीं किया, सिर्फ जिब्रेलिक एसिड का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अगर आपको और बेहतर रिजल्ट इसके देखने हैं तो आप जो है ढाई सौ एम एल लगभग जिब्रेलिक एसिड के साथ में किसान भाई अल्कोहल को मिक्स करके जो है अल्कोहल में जिब्रेलिक एसिड को फिर आप जो है पानी में मिला के अपनी स्प्रे जो है वो कर सकते हैं। इसके अलावा किसान भाइयों जो अगला जो टेक्निकल लेना है आपने वो लेना है लगभग किसान भाइयों दो सौ एम एल बोरान। दो सौ एम एल बोरान भी इस किसान भाइयों आपने इसके साथ में लेना है, क्योंकि किसान भाइयों बोरान क्या करेगा कि आपके गन्ने की जो किसान भाइयों जो उत्पादन क्षमता है किसान भाइयों उसको बढ़ाएगा, जड़ का विकास अच्छा करेगा। और इसके साथ में जो बोरान की डिफिशेंसी है किसान भाइयों आपके गन्ने में अगर है तो उसको भी किसान भाइयों पूरा करेगा। तो दो सौ एम एल जो है आपने इसके साथ में बोरान भी मिक्स कर लेना है। और अगर आपके किसान भाइयों गन्ने में कोई भी आपको अगर कोई कीट कीड़ा वगैरह देखने को मिलता है तो आप कोई भी इसके साथ में कीटनाशक का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो फंगीसाइड और इंसेक्टिसाइड किसान भाई इसका इस्तेमाल आपने तभी करना है जब आपके खेत में किसान भाइयों कोई भी आपको डिफिशेंसी यानी कि या तो फंगीसाइड या कोई फंगस लगी हो या फिर कोई इंसेक्ट लगा हो तभी आपने इस्तेमाल करना। वैसे जो Growth promoter है किसान भाई वो सिर्फ यही है कि आपने उसमें एन पी के जीरो बावन चौंतीस, इसके साथ में Gibberellic एसिड और इसके साथ में दो सौ एम एल जो है बोरान, ये तीन टेक्निकल का इस्तेमाल करना ज़बरदस्त किसान भाई और आपको रिजल्ट मिल देखने को मिलेंगे। गन्ने की लंबाई से लेकर गन्ने का कलर, गन्ने की ग्रोथ, जो संपूर्ण ग्रोथ है किसान भाई वो आपको जो है बढ़ी हुई बढ़ती हुई नज़र आएगी। आपको इसका जो रिजल्ट है किसान भाई वो लगभग एक हफ्ते से लेकर दस दिन के अंदर जो है देखने को मिलेगा। बेहतरीन किसान भाई रिजल्ट देखने को मिला। हमने खुद किसान भाइयों पिछले साल भी इस्तेमाल किया था, काफ़ी अच्छा किसान भाइयों रिजल्ट जो है इन टेक्निकल्स, इन जो Growth promoter है किसान भाई इसका देखने को जो है वो मिलता है। तो किसान भाई आशा करते हैं कि आज की ये जानकारी जो है आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो करिएगा लाइक, चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी करिएगा सब्सक्राइब। धन्यवाद किसान भाइयों।